तो इस वीडियो में सिल्वर के ऊपर एनालिसिस करेंगे कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में सिल्वर में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। ये वीकली एनालिसिस रहेगा, होल्डिंग बेस एनालिसिस रहेगा। आने वाले वीक में, आने वाले मंथ में किसी को होल्डिंग का प्लान है और कोई दिवाली तक कोई होल्डिंग करना चाहता है तो कहाँ तक टारगेट आपको यहाँ पे सिल्वर में देखने को मिल सकते हैं। रही बात, सबसे पहले मैं यहाँ पे mcx मार्केट के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ, उसके बाद डॉलर्स के भी ऊपर भी एनालिसिस करेंगे। फर्स्ट टाइम विजिट करो, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर आपको इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लास्ट क्लोजिंग की बात करूंगा तो 700 पॉइंट के आसपास ज़बरदस्त बाइंग देखने को मिल रही है। लाइव क्लोजिंग प्राइस देखोगे तो लगभग लगभग छिहत्तर हज़ार के आसपास क्लोज हो चुका है। लास्ट वाले वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ कि यहाँ पे बहत्तर हज़ार के ऊपर सस्टेन करता है तो बाई की पोजीशन, आने वाले दिनों में जो टारगेट रहेंगे वो छिहत्तर हज़ार तक रहेंगे और टारगेट अचीव होते हुए देखने को मिल चुका है। और हो सके किसी ने सेल की पोजीशन बनाई होगी तो उसके लिए मैं ऑलरेडी स्टॉप लॉस बता चुका हूँ, तो वो स्टॉप लॉस के साथ एग्जिट हो चुके होंगे। आगे की चाल क्या होनी चाहिए, सबसे पहले इस साल का मैं हाई की बात करूंगा। हाई की निकल के आ रहा है अठहत्तर हज़ार के आसपास। इस साल का लो की बात करेंगे हम तो लगभग लगभग सिक्सटी एट के आसपास यहाँ पे लो निकल के आ रहा है। परसेंटेज वाइज बात करेंगे तो इस साल का जो दायरा कितना परसेंट का निकल के आ रहा है वहाँ पे फोकस करूंगा तो ऑलमोस्ट तेरह परसेंट के आसपास ये दायरा निकल के आ रहा है। मतलब इस साल ने यहाँ पे जो गिरावट देखने को मिल चुकी है वो इस साल की तेरह परसेंट की गिरावट हो चुकी है। आ, बात करूंगा सबसे हाईएस्ट गिरावट, मतलब इस टॉप से अभी तक जो गिरावट मिली वो तेरह परसेंट की है, और इस साल की हाईएस्ट जो रैली मिल चुकी है वो कितना परसेंट की है वहाँ पे फोकस करूंगा तो मार्च से यहाँ से ये स्टार्ट हुआ तो लगभग लगभग अट्ठाईस परसेंट के आसपास इसने रैली दिया था। और 28% रैली देने के बाद अभी जो मार्केट के अंदर रैली देखने को मिल रही है वो कितना परसेंट की हो चुकी है यहाँ पे फोकस करूंगा तो लगभग लगभग ये बारह परसेंट के आसपास हो चुका है। तो अभी क्या करके चलना चाहिए, तो मैं यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करता हूँ हॉरिजॉन्टल, उससे आइडिया लग जाएगा। देखो यहाँ पे क्या हुआ था, इस जोन के बीच में देख लीजिए क्या हुआ था। जब इस जोन के बीच में मार्केट पिछली बार आया था, यहाँ पे भी गया था, फिर गिरावट आई थी, इस लेवल के पास गया, फिर गिरावट आई। अभी क्या हो रहा है, इस लेवल के आसपास मार्केट टच कर रहा है, तो इस जोन में हम बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं क्या? नहीं। ये हो गया ट्रैप जोन बोल सकते हो। क्यों ट्रैप जोन हो गया? क्योंकि जब भी मार्केट रेजिस्टेंस के पास जाता है तो दो प्रोबेबिलिटी बन सकता है, मार्केट रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करे या रेजिस्टेंस लेके मार्केट के अंदर सेलिंग प्रेशर आए। तो इस लेवल पे फ्रेश बाय की पोजीशन बिल्कुल नहीं बनता है। तो बाय की पोजीशन हमको कहाँ पे करना चाहिए? देखो मार्केट के अंदर प्रीवियस जो रेजिस्टेंस था, प्रीवियस रेजिस्टेंस कौन सा था? ये था। तो प्रीवियस रेजिस्टेंस लेने के लिए, रिट्रेस करने के लिए मार्केट एक बार ज़रूर आएगा। तो मेरे हिसाब से आपको जो फ्रेश बाय करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से एक रैली के बाद जो चली है उसके बाद एक थोड़ा सा रिट्रेस आने दीजिए मार्केट को, उसके बाद बाय की पोजीशन बनाइए। ये जो 2000 पॉइंट का जो गैप दिख रहा है आपको, ये 2000 पॉइंट का जो गैप है ये ओनली फॉर इंट्राडे के लिए। इंट्राडे के लिए मतलब बाय भी करिए सेल भी करिए उसके लिए, लेकिन होल्डिंग बेस के लिए ये ट्रैप जोन बन सकता है। इसकी वजह से इस जोन के अंदर आपको ट्रेडिंग अवॉइड करना चाहिए, खास करके होल्डिंग बेस्ड ट्रेडिंग अवॉइड करना चाहिए। इंट्राडे ट्रेडिंग आप कर सकते हो। तो यहाँ से हम क्या प्रोबेबिलिटी बन सकती है, मेरे हिसाब से बाय ऑन डिप को आपको प्रेफर करना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पे रैली देखने को मिला, एक यहाँ पे रिट्रेस आने दीजिए, फिर यहाँ पे सिल्वर को उठा लीजिए। तो बाइंग जोन कहाँ पे बनता है, फर्स्ट बाइंग जोन बनता है 73 के आसपास और सेकंड बाइंग बनता है 72 के आसपास। इस 1000 पॉइंट के बीच में एक यहाँ पे बाइंग जोन बनता है। इस जोन में जब भी मार्केट आएगा तो आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी बिल्कुल करना है। आने वाले दिनों में जो अपसाइड के टारगेट रहेंगे वो कम से कम छिहत्तर हज़ार से लेके सतहत्तर हज़ार के टारगेट रहेंगे। कब? जब मार्केट यहाँ पे तिहत्तर हज़ार से लेके बहत्तर हज़ार के रेंज में आएगा तब। तो क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बना सकते हैं क्या? नहीं, इस जोन में सेल की पोजीशन नहीं बनती है। क्यों नहीं बनती है? पिछले वाला जो बैक टेस्ट करोगे तो इस जोन के अंदर आया था मार्केट, हो सके इस बार नया हाई लग के नीचे आ जाए या इसी जोन के बीच में मार्केट सेलिंग प्रेशर देखने को मिले, दोनों प्रोबेबिलिटी बन सकता है। तो इस जोन में आपको ना सेल करना है ना बाय करना है, ओनली वेट एंड वॉच करना है। मार्केट को गिरावट आने देना है तब बाय करना है, या 78 को ब्रेकआउट करेगा तब आप बाय की पोजीशन बना सकते हो। मेरे हिसाब से ब्रेकआउट के ऊपर काम करिए, बेटर रहेगा। जब मार्केट के अंदर ब्रेकआउट मिलता है तो बहुत बढ़िया रैली मिलती है। जितना मार्केट यहाँ से नहीं बढ़ा उतना उससे ज़्यादा डबल ब्रेकआउट के बाद बढ़ता है। जब ये 78 को ब्रेकआउट करेगा तो कम से कम बयासी हज़ार तक के टारगेट आपको देखने को मिलेगा। अपसाइड के जो टारगेट रहेंगे वो कम से कम 4000 पॉइंट की रैली देखने को मिलेगा, लेकिन ये रैली तभी मिलेगा जब ये अठहत्तर हज़ार के ऊपर सस्टेन करेगा। तो ये छिहत्तर हज़ार से लेकर अठहत्तर का रेंज है, इस रेंज में आपको ट्रेडिंग अवॉइड करना है। हाँ, इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए आपको लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन कर सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, कोई यहाँ पे रिस्की ट्रेडर से अभी लॉस में चल रहा है, उसने अपनी पोजीशन काटी नहीं है सेल साइड की, क्योंकि सेल साइड में काफ़ी लोग फंसे हैं, तो वो लोग कहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो में बता चुका हूँ कि आप 76 पे एक लॉट सेल का पोजीशन ऐड कर लीजिए, 77 पे दूसरा लॉट ऐड कर लीजिए और 78 पे और एक लॉट ऐड कर लीजिए। तो ये तीनों लॉट ऐड होने के बाद एक बार जरूर मार्केट रिट्रेस करेगा, उसके बाद आपको सेल की पोजीशन एग्जिट कर लेना है। लेकिन सेल कब तक करना है? ओनली अठहत्तर हज़ार तक। इसके ऊपर सस्टेन करेगा तो आपको सेल नहीं करना है, क्योंकि उसके बाद वो ब्रेकआउट हो जाएगा, तो उसके बाद वो कितना ऊपर जाएगा किसी को नहीं पता है। तो ये जो लेवल्स रहेगा 76 पे फर्स्ट सेल की पोजीशन, 77 पे सेकंड और 78 पे थर्ड यहाँ पे सेल कर सकते हो। जो ऑलरेडी सेल है उसके लिए फ्रेश सेल की बात नहीं कर रहा हूँ। जिसके पास ऑलरेडी सेल है वो बहुत ज़्यादा लॉस में चल रहा है और लॉस को मिनिमाइज करना चाहता है तो इस लेवल पे वो सेल की पोजीशन ऐड कर सकता है। तो कंप्लीट जानकारी मैंने इस वीडियो के अंदर यहाँ पे MCX silver mega के ऊपर बताने की कोशिश किया। बात करेंगे अभी यहाँ पे सिल्वर डॉलर्स की। सिल्वर डॉलर की बात करूंगा, 75 के आसपास क्लोजिंग हो चुका है। यहाँ पे भी देखोगे तो ज़बरदस्त बाइंग देखने को मिल रही है। ये जोन जोन दिख रहा है, ये एक रेजिस्टेंस जोन बनता है। इस रेजिस्टेंस जोन के बीच में आपको कुछ भी नहीं करना चाहिए। मार्केट के अंदर यहाँ से कभी भी गिरावट आ सकती है। पिछले बार देखोगे तो इसी लेवल के आसपास मार्केट ने गिरावट देखने को मिला था। जो ऑलरेडी बाय के ऊपर बने हैं बिल्कुल यहाँ पे ट्रेल स्टॉप लॉस के साथ पोजीशन होल्ड कर सकते हो। ट्रेल स्टॉप लॉस रहेगा seventy twenty four point five six zero, twenty four point six zero का क्या लगा दीजिए यहाँ पे ट्रेल स्टॉप लॉस लगा दीजिए। और आने वाले दिनों में जो आपके पास बाई की पोजीशन है वो 25.50 के टारगेट के साथ पोजीशन होल्ड कर सकते हो। इस लेवल पे कोई भी फ्रेश बाई की सलाह बिल्कुल नहीं है। आप ब्रेकआउट के ऊपर 26 डॉलर के ऊपर मार्केट सस्टेन करेगा तभी आपको बाई की पोजीशन बनाना है। यह मार्केट के अंदर एक डिप आता है, डिप कहाँ तक आएगा, इस लेवल तक डिप आता है 23.50। तो इस लेवल पे आप अगेन बाई की पोजीशन बना सकते हो। सेल की पोजीशन आपके पास ऑलरेडी सेल है तो मेरे हिसाब से इस रेंज के अंदर 26 या 25.50 के लेवल्स के बीच में अगेन आप सेल की पोजीशन ऐड कर सकते हो। लेकिन फ्रेश सेल की सलाह बिल्कुल नहीं है। फ्रेश सेल के लिए आपको वेट करना चाहिए। आपको यहाँ पे ओनली जो सेल की पोजीशन है वो ऐड कर सकते हो। तो कंप्लीट जानकारी मैंने सिल्वर के ऊपर बताने की कोशिश किया। रही बात, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिसिस नहीं हूँ, जो एनालिसिस करूँगा वो 100% सही रहेगा। ये मेरा प्रेडिक्शन है, मैं गलत भी हो सकता हूँ। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।